आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास एट्थ का chapter number nine Algeraic Expression and Identities. ठीक है, इसमें जो जो जैसे जैसे आइडेंटिटीज का हम यूज करेंगे, मैं आपको क्वेश्चंस के बीच में ही आपको इसका जो बेसिक होगा वो बताते चलूँगा। अब हम इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसको ले रहा हूँ मैं एक्सरसाइज 9.1 का। तो क्वेश्चन नंबर 1 हमारे पास है कि identify the terms their coefficients for each of the following expression. ठीक है, हमें सिर्फ कोफिशिएंट्स फाइंड आउट करने हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास और इसका फर्स्ट पार्ट है कि five x y z square minus three z y. ठीक है, ये हमारे पास क्वेश्चन देके रखा है। इसमें हमें करना क्या है, हमें सिर्फ ये फाइंड करना है कोफिशिएंट, हमें इसमें बताना है। देखो कोफिशिएंट होता क्या है, सबसे पहले तो वो देख लो कि ये मान लो मैंने लिखा फाइव एक्स वाई लिखा, ठीक है, ये तो हमारे पास क्या है, टर्म्स है, ठीक है, ये और ये हमारे इसके साथ जो कोफिशिएंट लगा हुआ है, ठीक है, इसके जो x के साथ होगा, मान लो ये फाइव एक्स है, टू एक्स है या फिर थ्री वाई है, तो इसके साथ जो ये थ्री नंबरिंग में लिखा होगा वो क्या आएगा हमारा कोफिशिएंट। ठीक है, इस बात को याद रखना कि जो हमारा कोफिशिएंट है वो x के साथ वाली वैल्यू जो है, यानी कि one two three four five zero जो भी लिखा होगा वो हमारा क्या होगा, कोफिशिएंट। तो इस क्वेश्चन में क्या है कि हमें बताना है कि कोफिशिएंट सिर्फ, ठीक है, तो कोफिशिएंट ऑफ हम क्या लिख सकते हैं, coefficient, coefficient of five x y z square. तो फाइव एक्स वाई जेड स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो है हमारा फाइव, इक्वल टू लगा लो या फिर इज लिख लो, इज फाइव, इसका कर दिया। अब coefficient of three z y, ठीक है, थ्री जेड वाई मत लेना, साथ में माइनस है तो इसको भी लो, तो इसका जो है कितना आ गया, माइनस थ्री आ गया। अब इसका सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट में हमारे पास दिया है one plus x plus x square, ठीक है, तो यहां पर कोफिशिएंट क्या आ जाएगा हमारे पास, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, ठीक है, हमें सिर्फ कोफिशिएंट जो है सिर्फ एक्स का फाइंड करना होता है, ठीक है, इसका कोई लेना देना नहीं है। तो कोफिशिएंट ये क्या है, एक टर्म है, ये हमारी एक टर्म है, ठीक है, वन जो है कांस्टेंट टर्म है। अगर इसके साथ एक्स वाई जेड कुछ नहीं लगा है हमारा तो वो क्या है, एक कांस्टेंट टर्म है, ठीक है। तो यहां पर हम क्या निकाल लेंगे, सबसे पहले तो इसको लिख लो constant term, constant term is one. अब कोफिशिएंट निकाल लो, कोफिशिएंट ऑफ एक्स। अब एक्स को देखो ध्यान से, तो एक्स के आगे हम क्या ले सकते हैं, अपनी मर्जी से वन ले सकते हैं, तो यानी कि इसका आंसर क्या आ गया, वन। और कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, अब एक्स स्क्वायर के आगे भी हम क्या लेंगे, वन, तो इसका भी कितना आ गया, इज वन. हो गया ना सिंपल। देखो अगर आपके पास एक्स के आगे कुछ नहीं दिया है तो हम उसके आगे वन अपनी मर्जी से ले सकते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि एक वन और वन आपस में मिलकर ये टू एक्स बनाएंगे, ठीक है।
अब इसका थर्ड पार्ट है, तो थर्ड पार्ट में हमारे पास दिया है four x square, four x square y square minus four x square y square z square plus z square, ठीक है। तो कोफिशिएंट ऑफ, देखो कोफिशिएंट को हम क्या कर सकते हैं, सी ओ डबल एफ लिखकर छोड़ दो, of four x square y square is, इसका कितना आ गया, ये फोर आ रहा है, देखो फोर दिख रहा है ना। अब coefficient of minus four x square y square, तो इसका कितना आ गया, माइनस का फोर, ये पूरा इसके साथ आ गया। अब रही बात जेड की, तो जेड स्क्वायर का क्या आ गया हमारे पास, is only one. I think आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। अब इसका फोर्थ पार्ट है, अब फोर्थ पार्ट को ध्यान से देखो क्या दिया है, three minus P Q plus Q R minus R P. हमें निकालना क्या है, कोफिशिएंट। सबसे पहले तो ये मुझे अकेला दिख रहा है इसलिए ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट टर्म वो क्या है, थ्री। कोफिशिएंट ऑफ, हमें निकालना है कोफिशिएंट किसका, पी क्यू का। तो देखो पी क्यू का कोफिशिएंट क्या है, पी क्यू का कोफिशिएंट है, यहाँ अपनी मर्जी से वन लो और साथ में क्या लगा है माइनस, तो इज माइनस वन। अब coefficient of Q R, Q R का क्या है, इसके आगे अपनी मर्जी से वन लो, हमारे पास ये है वन, और बचता है हमारे पास कोफिशिएंट ऑफ आर पी। अब आर पी का क्या है, आर पी के आगे आप ले लो वन, यानी कि इसका कोफिशिएंट आ गया माइनस वन, ठीक है। फिफ्थ पार्ट है इसका, मैंने आपको इसलिए सारे पार्ट्स करवाए क्योंकि आपके लिए नई चीज है, इसलिए मैं इसको आराम से करवा, करवा रहा हूँ, ठीक है। अब यह है x upon two plus y upon two और माइनस एक्स वाई हमारे पास गिवन है। अब आप इसको कैसे करेंगे, ठीक है, इसको कैसे करना, इसको हम सबसे पहले वन अपॉन टू लिख लेंगे और एक्स को साइड में कर देंगे, प्लस वन अपॉन टू लिख लेंगे, वाई को साइड में कर देंगे। उसी तरह यहाँ पर क्या करेंगे, माइनस एक्स वाई को हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसमें करना क्या है, हमें निकालना है कोफिशिएंट ऑफ, कोफिशिएंट ऑफ इसका निकाल सकते हैं ना एक्स, वो क्या आ गया हमारे पास, एक्स का कोफिशिएंट, एक्स का कोफिशिएंट क्या आ गया one upon two, coefficient of Y वो क्या आ गया, वो भी वन अपॉन टू आ गया, और कोफिशिएंट ऑफ एक्स वाई क्या आ गया हमारे पास, ये वन ले लेंगे हम इसके आगे और माइनस वन हमारा क्या आ गया ये आंसर। तो ये थे इसके पांच पार्ट। अब लास्ट पार्ट है इसका सिक्स पार्ट। सिक्स पार्ट में हमारे पास दिया है zero point three A minus zero point six A B plus zero point five B. तो यहां पर क्या करेंगे, कोफिशिएंट ऑफ सबसे पहले निकाल लो किसका, ए का, फिर ए बी का, फिर बी का। तो कोफिशिएंट ऑफ ए इज कितना आ गया, ए का कितना है जीरो पॉइंट थ्री हमें दिख रहा है। Coefficient of A B is minus zero point six और coefficient of B is zero point five. तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन। अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू की, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारे पास दिया है classify the following polynomials as monomials, binomials, trinomials, which polynomial do not fit it, uh, fit in any of these three categories. ठीक है, देखो हमारे पास क्या क्या दिया है, ये ये सारी टर्म्स दे के रखी हैं क्वेश्चन में, ठीक है, ये सारी टर्म्स दे के रखी हैं, इसमें हमें फाइंड करना है। एक तो सबसे पहले क्या फाइंड करना है हमें कि ये मोनोमियल है या बाइनोमियल है या ट्राइनोमियल है या पॉलिनोमियल है। अब देखो मोनोमियल का मतलब क्या हुआ, जो सिंगल होगा, ठीक है, यानी कि वो वन हो सकता है, टू हो सकता है, three, four, up to thousand, ten thousand, ठीक है, तो वो हो गया मोनोमियल। बाइनोमियल में क्या होगा, बाइनोमियल में हमारे पास दो टर्म्स आपस में जुड़ के आएंगी, या तो वो एग्जाम्पल के लिए आप देखो, एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊं तो मोनोमियल में क्या होगा, या तो वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, अप टू सो ऑन चलता जाएगा, ठीक है, सिर्फ एक ही वैल्यू होगी इसकी। बाइनोमियल का मतलब क्या है, बाइनोमियल इसका मतलब है कि टू, ठीक है, इसका मतलब क्या है, बायो का मतलब आ गया, बाई का मतलब आ गया दो, इसको मत लिखना, यानी कि या तो टर्म एक्स वाई की फॉर्म में होगा, एक्स प्लस वाई दिया होगा, या फिर एक्स प्लस वाई स्क्वायर दिया होगा, यानी कि दो टर्म्स होंगी उसमें, सिर्फ दो टर्म्स होंगी। ट्राइनोमियल का मतलब क्या है, ट्राइनोमियल, ट्राइनोमियल से आप समझ रहे हैं, इस ट्राई का मतलब तीन, तो इसमें तीन टर्म्स होंगी, वो x plus y plus z भी हो सकती है, seven plus y plus x z भी हो सकती है, ठीक है, देखो five plus x plus z भी हो सकती है, seven plus eight plus x भी हो सकती है। ये बताने के लिए कर रहा हूं मैं कि तीन टर्म्स होंगी ट्राइनोमियल में, ठीक है। और जो हमारा पॉलिनोमियल होगा, ठीक है, पॉलिनोमियल में क्या होगा, पॉलिनोमियल में हमारे पास क्या एक इक्वेशन बनके तैयार होती है, ठीक है, which do not fit in the categories. जो पॉलिनोमियल, अब पॉलिनोमियल की जो फॉर्म है हमारी वो कहते हैं a x plus b x plus c equal to zero, ठीक है, हमारे पास होता है a x plus b x plus c equal to zero. लेकिन अगर हमारे पास ये बन गई तो हम बता देंगे कि पॉलिनोमियल है, अगर नहीं बनती तो बता देंगे कि पॉलिनोमियल नहीं है, ठीक है। तो करते हैं इस क्वेश्चन को। मोनोमियल में देखो आपको क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पर, मोनोमियल में हमें सिर्फ ये थाउजेंड नजर आ रहा है, तो मैं डायरेक्ट थाउजेंड को लिख दूंगा। मोनोमियल का काम खत्म। बाइनोमियल का क्या है, बाइनोमियल में आप देखो जो दो टर्म्स वाले हैं, यहाँ पर सबसे पहले तो एक्स वाई दिख रहा है, एक्स प्लस वाई लिख दो, और कौन सा दिख रहा है, एक्स प्लस एक्स स्क्वायर भी हमारा क्या है, बाइनोमियल है। उसके बाद एक्स क्यूब, सॉरी यार ये एक्स प्लस एक्स स्क्वायर नहीं आएगा क्योंकि ये इकट्ठा है एक। उसके बाद आ गया हमारा, हम्म, ये two y minus three y square, और क्या दिख रहा है, और कोई नजर आ रहा है आपको, तो हमारे पास क्या क्या आया? एक्स प्लस वाई आया, two y minus three y square आया, और क्या आ सकता है? हम्म ये four z four z minus fifteen z square भी है, और साथ में यहाँ पर देखो p square q plus p q square भी है, और ये two p plus two q भी हमारा बाइनोमियल है। तो ये था हमारा बाइनोमियल। अब बात करते हैं ट्राइनोमियल की, यानी कि तीन वाले। तो ट्राई कहाँ पर दिख रहा है आपको? एक दो तीन चार, ये तो चार हो गया, यहाँ पर एक दो तीन, यानी कि seven plus y plus five x हमारे पास एक आ गया। दूसरा two y minus three y square, two y minus three y square plus four y cube आ गया। और कोई दिख रहा है यहाँ पर? हाँ ये भी है, five x minus four y plus three z आ गया। और कौन सा दिख रहा है भाई? हम्म, और कोई नहीं है, ठीक है, सिर्फ इतने ही है। अब देखते हैं हम पॉलिनोमियल, जो पॉलिनोमियल है, तो पॉलिनोमियल यहाँ पर क्या है कि हमारे पास कोई भी एडजस्ट नहीं कर पा रहा। हमें सिर्फ बताना क्या था पॉलिनोमियल्स, सॉरी यार पॉलिनोमियल्स की बात नहीं है इस क्वेश्चन में। पॉलिनोमियल्स बोल रहा है कि polynomial which do not fit in any case, जो इस केस में आए नहीं हम उसको लिख देंगे। तो कौन कौन सा नहीं आया भाई? एक हमारा सेवन प्लस वाई, कौन कौन सा नहीं आया यार? हाँ एक ये x plus x square plus x cube plus x raise to power four, एक हमारा ये नहीं आया। और दूसरा A B B C C D और डी ए भी नहीं आया, A B plus B C plus C D plus D A, ये हमारे कोई भी इसमें एडजस्ट नहीं कर रहे थे इन तीनों में, तो हमने इसको polynomial which do not fit in any case, तो उसको हमने इसमें रख दिया, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टू। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। मैं इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन ले रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमारे पास है कि ऐड द फॉलोइंग, ठीक है, ऐड द फॉलोइंग. इस तरह के क्वेश्चन आपने लास्ट ईयर भी किए हैं सेवन्थ क्लास में। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, फर्स्ट पार्ट इसका कि A B minus B C comma B C minus C A comma C A minus A B, ठीक है, ये ए है। देखो इनको करते कैसे हैं, इसके काफ़ी सारे तरीके हैं करने के, लेकिन मैं जो सिंपल है उसको बताऊंगा। देखो ए प्लस बी लिखो आप, और यहाँ पर माइनस बी सी है, इसको प्लस कर दो B C minus C A, उसके बाद दोबारा से प्लस लगा दो C A minus A B, क्योंकि आपको बोला गया है कि इसको ऐड करना है। तो यहाँ देखो ए बी और यहाँ कहीं ए बी दिख रहा है, ये प्लस का है ये माइनस का है, तो आपस में ये कट गया। अब बी सी माइनस का है, बी सी प्लस का है, ये भी आपस में कट गया। यहाँ पर माइनस सी ए का है और यहाँ प्लस सी ए का है, तो ये भी आपस में कट गया है। हमारा आंसर कितना आ गया, जीरो।
ठीक है? तो ये था इसका फ़र्स्ट पार्ट। ये बिल्कुल सिंपल वे है, इसमें आपको कोई गलती नहीं लगेगी, ठीक है? सेकंड पार्ट है इसका। सेकंड पार्ट में हमारे पास है A minus B plus A B comma B minus C plus B C और साथ में है C minus A C minus A plus A C A C इसमें क्या करेंगे? A minus B plus A B लिखो plus B minus C plus B C लिखो plus C minus A plus A C लिख दो, क्योंकि ऐड करना है, ठीक है? अब देखो ए कोई पोज यहाँ पॉजिटिव का है, यहाँ पर नेगेटिव का है तो ये आपस में कट गया। और क्या कट रहा है? बी नेगेटिव बी पॉजिटिव तो ये भी कट गया। ए बी पॉजिटिव अब यहाँ पर कोई ए बी नहीं है ना, ठीक है तो ए बी हमारा कोई नहीं है तो उसको नहीं काटेंगे। और क्या कट रहा है? बी सी बी सी भी नहीं है। सी सी भी हमारा अच्छा सी तो नहीं है कहीं, कुछ छूट, ए देखो माइनस का सी प्लस का सी तो आपस में ये कट गया। अब बचता क्या है? जो जो बच गया उसको लिख दो A B plus B C और ये प्लस ए सी, यही हमारा आंसर है, ठीक है। अब इसका थर्ड पार्ट है हमारे पास, थर्ड पार्ट में है two P square Q Q square minus three P Q plus four comma five plus seven P Q और साथ में minus three P square Q square, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, सेम जैसे हमने पिछले क्वेश्चन किए, two P square Q square plus sorry minus three P Q plus four comma, comma नहीं आएगा प्लस लगा देंगे इसके बदले, कोमे के बदले प्लस लगा देंगे, five plus seven Q minus three P square Q square. यहाँ पर जो कटेगा उसको हम काट देंगे, जो नहीं कटेगा उसको नहीं काटेंगे, जो प्लस माइनस होगा उसको हम प्लस माइनस कर देंगे। यहाँ देखो two P square Q square, इससे मिलता जुलता कुछ दिख रहा है, ये देखो ये दिख गया, इससे मिलता जुलता, तो ये बड़ा है साइन माइनस का, तो यहाँ पर माइनस का साइन आ जाएगा। और क्या लिख सकते हैं, थ्री में से टू गया तो ओनली वन बचेगा, यानी कि पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर हमारे पास बच गया। अब यहाँ माइनस थ्री पी क्यू है और यहाँ कहीं थ्री पी क्यू दिख रहा है, नहीं दिख रहा, कि दिखाई दे रहा है आपको, नहीं है ना। तो हम यहाँ क्या करेंगे, इसको इसको ऐसे छोड़ देंगे अभी। एक मिनट यार, क्वेश्चन मैंने, हाँ ये जो है seven P Q, sorry P Q था यार ये सेवन पी क्यू, ठीक है, सेवन पी क्यू था, इसको दोबारा लिखते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ऐसी। Two P square Q square three P Q plus four plus five plus seven P Q minus three P square Q square. तो ये तो हमने सॉल्व कर लिया था, हमारे पास आया था पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर। अब थ्री पी क्यू यहाँ है और सेवन पी क्यू यहाँ है, अच्छा यहाँ पर ना माइनस था, ठीक है। तो क्या करेंगे, इसमें से माइनस कर देंगे तो बड़ा, बड़े के आगे जो साइन है उसको ले लो पहले, इसको माइनस किया तो फोर पी क्यू आया। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, फोर है, तो सिंगल फोर है तो इसको हम अभी नहीं करेंगे, ठीक है। ये सिंगल फोर है और ये फाइव है, तो कितना बन गया, नाइन, प्लस का नाइन आ गया, और अब बचता है हमारे पास कुछ बचा नहीं, तो आंसर क्या आ गया, minus P Q P square Q square plus four P Q plus nine, ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। अब फोर्थ पार्ट में हमारे पास ये गिवन है, ठीक है। तो फोर्थ पार्ट में क्या करेंगे, L square plus M square plus M square plus N square plus N square plus L square plus two L M plus two M N plus two N L मैंने लिख लिया, ठीक है। अब यहाँ देखो जो एल एल वाले हैं उसको हम सबसे पहले एल स्क्वायर और एल स्क्वायर कितना आ गया, टू एल स्क्वायर आ गया। फिर M square plus M square यानी कि टू एम स्क्वायर आ गया, plus N square plus N N square two N square आ गया। तो ये एन और एल वाला काम खत्म। अब टू एल एम और ये जो बच गया इसको लास्ट में लिख दो क्योंकि इसके साथ कोई ऐड होने वाला नहीं है। तो two L M plus two M N plus two N L. देखो एक तरीका तो इसका ये है, और अगर आपको क्या करना है इसमें से टू अगर कॉमन निकालना है तो टू आप कॉमन निकाल सकते हो, लेकिन आपकी बुक में जो आंसर दिया हो सिर्फ ऐसा दिया हुआ है, ठीक है। और अगर टू कॉमन निकालें तो हमारे पास बचेगा L square plus M square plus N square plus L M plus M N plus N L, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड का फोर्थ पार्ट। अब देखो जो दूसरा तरीका है इसका वो भी मैं आपको करवा दूं, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर थर्ड को मैं दोबारा से ले रहा हूं। तो इसमें क्या है, फर्स्ट पार्ट था हमारे पास ए बी था माइनस बी सी था, बी सी था माइनस सी ए था, कोमा सी ए था और माइनस ए बी था, ठीक है। मैंने सबसे पहले यहाँ के लिखा ए बी रखा और माइनस बी सी रखा, ठीक है। अब यहाँ पर बी सी है तो बी सी के नीचे बी सी लिख दो और इसको क्या करो माइनस सी ए लिख दो। अब सी ए के नीचे सी ए लिख दो, माइनस ए बी कर दो, और बाकी यहाँ पर आप चाहो तो जीरो जीरो लगा सकते हो, ठीक है। जीरो लगा दो, जीरो लगा दो, जीरो लगा दो, यहाँ पे जीरो। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे इनको। तो ऐड करने पे हमें यहाँ क्या मिलेगा, देखो ऐड करने पे हमें यहाँ क्या मिल रहा है, यार एक मिनट क्वेश्चन गलत तो नहीं दे दिया, हाँ सी ए माइनस ए बी दिख रहा है ना, तो यहाँ ए बी नहीं आएगा भाई, माइनस के ए बी यहाँ आएगा क्योंकि ए बी के नीचे ए बी आएगा, ठीक है, ए बी के नीचे ए बी आएगा, तो ये किसी काम का नहीं था। यहाँ पर देखो ये प्लस का ये माइनस का यानी कि जीरो, यार यहाँ से चलते हैं ना, ये प्लस का ये माइनस का जीरो आ गया, ये भी जीरो आ जाएगा, ये भी जीरो आ जाएगा, यानी कि जीरो आंसर। अब इसका जो सेकंड पार्ट था, ठीक है, मैं सिर्फ दो ही पार्ट करवाऊंगा, बाकी आप खुद कर लेना इसके।
सेकंड में थर्ड लूँगा, क्योंकि थर्ड में थोड़ी मिस्टेक भी हुई थी पिछले क्वेश्चन में। तो टू पी स्क्वायर हमारे पास है, क्यू स्क्वायर है, minus three P Q plus four है, और कोमा करके दिया minus three, sorry third part, hmm comma five, five दिया है, और plus seven P Q, plus seven P Q और minus three P square, minus three P square Q square. यहाँ क्या करेंगे देखो, टू पी स्क्वायर रखा मैंने और क्यू स्क्वायर रखा, माइनस थ्री पी क्यू रखा, प्लस फोर रख दिया। अब यहाँ देखो, यहाँ पर फाइव है तो कांस्टेंट टर्म के नीचे कांस्टेंट टर्म रख लो, यहाँ फाइव रख दो, फिर प्लस सेवन पी क्यू, यानी कि यहाँ पर क्या आ जाएगा सेवन पी क्यू, यहाँ पर प्लस आ जाएगा, और ये माइनस का three P square Q square, इनको ऐड कर दो तो फाइव प्लस फोर आ गया नाइन, सेवन में से फोर गए हमारे, सेवन में से थ्री गया हमारे पास बचा फोर पी क्यू और निशान आएगा प्लस का, यहाँ पर करेंगे तो निशान आएगा माइनस का और इसको माइनस कर देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर। चाहे आप पीछे मिलवा लो, सही आंसर आ रहे हैं, ठीक है। अब इसके जो बाकी पार्ट बचते हैं वो आपके लिए होमवर्क होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।